Delhi के रोहिणी जिला प्रशांत विहार स्थित नॉर्थ एक्स मॉल में बने रेस्टोरेंट बार के बाहर से एक युवती के गिरने से संदिग्ध हालत में मौत हो गई। परिजनों का आरोप, युवती से छेड़छाड़ पर जबरदस्ती करने की कोशिश की गई। मृतक और उसकी बहन से भी आरोपियों से मारपीट हुई और दबाव बनाने के चलते कूदी युवती, अपनी जान देकर बचाई आबरू। बार संचालक समेत सभी आरोपी फरार। थाने से थोड़ी ही दूरी पर पुलिस की नाक के नीचे बने अवैध बार में देर रात तक चल रही थी प्राइवेट पार्टी। यह सनसनीखेज वारदात हुई। पुलिस मामले की तफ्तीश में जुटी है। जानकारी के मुताबिक 21 वर्षीय मृतक युवती रूबी बदला हुआ नाम है, जो कि मूल रूप से नेपाल की रहने वाली थी और बुद्ध विहार इलाके में अपनी बड़ी बहन व मां के साथ किराए के मकान में रहती थी। इस मामले की चश्मदीद, जो कि मृतका की बड़ी बहन थी, उसने बताया कि वह उसकी छोटी बहन रेस्टोरेंट और पार्टियों में डांसर का काम करती है। वारदात के समय भी बार में उन्हें काफ़ी देर हो गई थी और बार मालिक विजय के साथ आए कुछ लड़कों ने पहले वहां जमकर शराब पी और फिर वह सुबह तक रुकने के लिए वहां मौजूद डांसर्स पर दबाव बनाने लगे और उनसे बदसलूकी करने लगे। जिसके बाद जब मृतक युवती बार के बाहर बने वॉशरूम में गई तो आरोपी भी उसके पीछे चला गया और वहां उससे ज़बरदस्ती बदसलूकी करने लगा, जिसका विरोध मृतक युवती ने किया और इसी बात को लेकर आरोपियों से उसका झगड़ा हो गया। और जब शोर सुनकर सभी बाहर आए तो आरोपी मृतका की बहन से भी झगड़ा और गाली गलौज करने लगे। यहां तक कि उनके साथ मारपीट भी की गई, उन्हें जबरन रोकने लगे, जिसके बाद पीड़ित युवतियों ने पुलिस को भी कॉल करना चाहा, लेकिन आरोपियों ने उनका फोन छीन लिया। और इसी बीच मृतक युवती आरोपियों की बदसलूकी और दबाव से इतनी ज्यादा परेशान हो गई कि अपनी आबरू बचाने के लिए उसने मौत को गले लगाना गवारा नहीं लिया और मॉल की तीसरी मंजिल से कूदकर अपनी जान दे दी। आनन फानन में खून से लथपथ रूबी, बदला हुआ नाम, रोहिणी के ही बाबा साहेब अंबेडकर अस्पताल में भर्ती कराया गया, जहां डॉक्टर्स ने उसे मृत घोषित कर दिया। वहीं नॉर्थ एक्स मॉल में ड्यूटी पर तैनात गार्ड ने पुलिस को इस वारदात की जानकारी दी और जब मौके पर पुलिस पहुंची तो मॉल में अंदर फर्श पर खून पड़ा हुआ था और बार के संचालक विजय समेत सभी आरोपी तब तक मौके से फरार हो चुके थे। वहीं मॉल के गार्ड ने बताया कि यह बार हर रोज देर रात तक ऐसे ही चलता है, लेकिन घटना के समय वह खुद मौके पर नहीं था। वहीं सूत्रों की माने तो पुलिस ने मॉल व बार में लगे सीसीटीवी कैमरों की फुटेज को भी कब्जे में लिया है। मृतक रूबी और उसकी बड़ी बहन अपने परिवार का पालन पोषण करने के लिए पहले स्टेज शो किया करती थी, लेकिन लॉकडाउन और परिवार के माली हालत को देखते हुए उन्होंने अभी कुछ महीने पहले से ही बार और रेस्टोरेंट पार्टियों में डांस करना शुरू कर दिया था। लेकिन अब इस घटना के बाद मृतक रूबी के परिवार का रो रो कर बुरा हाल है और अपनी आंखों के सामने अपनी बहन को दम तोड़ते वह मंजर रूबी की बड़ी बहन नहीं भूल पा रही है और अब पीड़ित परिवार पुलिस से न्याय की गुहार लगा रहा है। लेकिन उन्हें डर है कि आरोपी परिवार की बड़ी बेटी के साथ भी कोई वारदात न करवा दे, जिसकी वजह से अब पूरा परिवार ही डर और दहशत के माहौल में है और पुलिस से अपनी सुरक्षा की आस लगाए बैठे हैं। लेकिन सवाल कि आखिर मॉल में यह बार इतनी देर रात तक कैसे चल रहा था? यहाँ आए दिन आखिर ऐसे प्राइवेट पार्टियां ऑर्गेनाइज की जाती है। क्या इस बार के पास कोई लाइसेंस था या नहीं? क्या ये सब पुलिस की जानकारी में था या नहीं? हालांकि रोहिणी जिले के डीसीपी द्वारा ऐसी गतिविधियों पर लगाम लगाने के लिए कड़े दिशा निर्देश दिए गए हैं। बावजूद यहाँ इलाके में कितने ही अवैध हुक्का बार, डांस क्लब और लाउंज धड़ल्ले से बेरोक टोक चल रहे हैं और प्रबल आशंका है कि इन अवैध बार व क्लबों को कहीं न कहीं स्थानीय पुलिस का संरक्षण प्राप्त है। और अब नॉर्थ एक्स मॉल में हुई इस घटना के बाद जरूरी हो गया है कि ऐसे अवैध अड्डों का खुलासा हो, ताकि पुलिस के आला अधिकारियों को भी लोकल पुलिस के इन कारनामों का पता चल सके और इन अड्डों समेत दोषी पुलिसकर्मियों पर भी सख्त से सख्त कार्यवाही हो सके। इसलिए एक जिम्मेदार न्यूज़ चैनल होने के नाते अब हमारे चैनल पर जल्द ही ऐसे अवैध अड्डों, क्लबों और बार व लाउंज का खुलासा होगा। बहरहाल पीड़ित परिवार ने पोस्टमार्टम के बाद मृतका के शव का अंतिम संस्कार कर दिया है और प्रशांत विहार थाना पुलिस विभिन्न धाराओं में मुकदमा दर्ज कर आगे की कार्यवाही शुरू कर रहा है और आरोपियों की धरपकड़ के लिए पुलिस की टीमें जगह जगह छापेमार कार्यवाही कर रही है। लेकिन इस घटना के बाद पुलिस की कार्यशैली पर भी बड़े सवाल खड़े हो रहे हैं, जिनके जवाब मिलना अभी बाकी है।
बिल्कुल यानी कि 100 नंबर पे फ़ोन नहीं करने दिया, फ़ोन नहीं करने दिया। उसके बाद मेरी सिस्टर के ऊपर बहुत ज़्यादा उन्होंने वो डाला, दबाव डाला, बहुत ज़्यादा उकसाने लगे। इसी कारण आके मैं उसने यानी कि ना तो ये वहाँ से निकलने देंगे और ना ये मानेंगे, कहीं हमें मार वार ना दे, इसलिए मेरी बहन ने वहाँ से छलांग लगा ली।
कूद के जान दे दी आपने। तो अब पुलिस की कार्रवाई की अगर बात करें, कितना संतुष्ट हैं आप पुलिस की कार्रवाई से? क्या कहना है पुलिस का ऐसा?
तसल्ली दी है, बोला है, आज सुबह भी गए थे, बोला है कि हो चल रही है कार्रवाई, तुम्हारी बहन को इंसाफ ज़रूर मिलेगा। और ये भी बोला है कि जो विजय था जो मेन, वो हिमाचल भागा था और हमारी टीम गई है उसे पकड़ने के लिए, उसका पता चल चुका है।
अच्छा निशा, ये और बताओ कि इस पूरी जानकारी की घटना जो है घटना हुई उसकी जानकारी जो है वो पुलिस को किसने दी?
वो नीचे गार्ड, मॉल के गार्ड ने 100 नंबर पे फ़ोन किया, फिर यहाँ पर ऐसा ऐसा हो गया, जल्दी आइए।
अच्छा,
तो वो जब तक हम वहाँ पहुँच चुके थे अंबेडकर हॉस्पिटल, तो वहाँ पर पहले वहाँ पर मॉल पे गई वो पुलिस वाले, फिर सीधा अंबेडकर में आई।
अच्छा ये बताइए, जो क्योंकि जिस तरह से देर रात तक वहाँ पार्टी चल रही थी, तो ऐसा अक्सर होता है वहाँ पर देर रात तक ही पार्टियाँ चलती हैं वहाँ?
चलते हमें तो 2 दिन हुआ था गए हुए,
2 दिन में पहले जब आप गए थे तब कितने बजे तक पार्टी चली थी और इस दिन कितने बजे तक चली थी?
तब तो 2 बजे तक, 1-1:30 बजे तक चली थी।
अच्छा, और कल कितने बज गए थे?
कल ज़्यादा ही हो गया था ना, 4:30-5 बजे की घटना है जब मेरी बहन ने छलांग मारी थी।
ठीक है, ठीक।